सोलन की जेपी यूनिवर्सिटी में छठे दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया है। समारोह की अध्यक्षता राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल ने की है। राज्यपाल ने जेपी यूनिवर्सिटी से स्नातक कर चुके विद्यार्थियों के उज्जवल भविष्य की कामना की और उन्हें डिग्रियाँ प्रदान की। राज्यपाल ने कहा कि शिक्षा वो प्रकाश है जिससे अज्ञान का अंधकार दूर होता है। उन्होंने शिक्षा को अपने कर्तव्यों और अधिकारों के प्रति जागरूक करने का माध्यम बताया है। राज्यपाल ने कहा कि हर विद्यार्थी को ध्यान में रखना चाहिए कि राष्ट्र सबसे पहले है और राष्ट्र के प्रति काम और सम्मान के साथ निरंतर चलते रहना है।
विद्यार्थियों से यही कहना चाहूँगा कि राष्ट्र के प्रति सम्मान, राष्ट्र के प्रति काम, और वो जो मैं कहा हूँ चरैवती चरैवती, वो चलते रहो चलते रहो, चलोगे, जो आदमी चलता रहता है उसकी भाग्य जागती है और जो चलता नहीं है उसकी भाग्य सो जाती है। तो हर कोई इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि भाग्य सोए ना जागे, इसके लिए चलते रहना है।
इस दौरान राज्यपाल ने कहा कि बारिश के मौसम में सरकार के साथ साथ लोगों को भी सतर्क रहने की जरूरत है ताकि पिछले साल जो प्रदेश ने झेला है वो इस बार ना झेलना पड़े।
अगर कोई आवश्यकता पड़ती है तो तुरंत लोगों तक साधन उपलब्ध कराया जा, सतर्क रह सकता है। तो मुझे लगता है सरकार को भी सतर्क रहना चाहिए, सरकार के साथ साथ हिमाचल में रहने वाले लोगों को भी सतर्क रहना चाहिए। पिछली बार जो झेला है वह अब की बार न झेला और अगर कोई ऐसी आवश्यकता होती है तो सरकार के पहुँचने से पहले लोगों को खुद आगे बढ़ करके वह काम कर लेना चाहिए। फिर भी मैं समझता हूँ कि अब की बार पिछली जैसी स्थिति नहीं आएगी।
वहीं दीक्षांत समारोह को लेकर विद्यार्थियों ने भी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि यह दिन उनके जीवन में बेहद महत्वपूर्ण है। सभी छात्रों ने अपनी खुशी साझा करते हुए संस्थान का भी आभार जताया।
आज बहुत ही खुशी का दिन है लाइक आफ्टर फाइव इयर्स हमने अपना कॉन्वोकेशन सेरेमनी अटेंड किया and I got the gold medal today तो बहुत ही खुशी का मोमेंट है आज मेरे लिए एंड सभी स्टूडेंट्स के लिए for that matter and all thanks to JP University कि उन्होंने हमें आज कॉन्वोकेशन के लिए बुलाया and had a great ceremony.
आज एक्चुअली छः साल बाद we had a convocation for our batch and it was really good experience. तो मतलब you know when you come back to your college after such a long time and meet your friends and alumni, that is always a great experience.
आज मैं बहुत खुश हूँ और ये बहुत खुशी का दिन है क्योंकि मुझे गोल्ड मेडल भी मिला है, मेरे पेरेंट्स भी यहीं हैं, मेरे माता पिता यहीं हैं, तो एक बहुत बड़ा दिन है एंड मैं बहुत बहुत खुश हूँ।